So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली नर्सिंग के फॉर्म निकल चुके हैं गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। अगर आप भी सरकारी नर्सिंग कॉलेज से बीएससी नर्सिंग करना चाहते हैं या फिर पोस्ट बेसिक करना चाहते हैं या फिर एमएससी नर्सिंग करना चाहते हैं, फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर पूरा का पूरा नोटिफिकेशन आ चुका है आपके अपने स्टेट में। सो चलिए यहाँ पर हम जान लेते हैं कि कौन-कौन फॉर्म को अप्लाई कर सकता है और यहाँ पर जो आपका एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है वो कब होने वाला है, और आपको यहाँ पर हर एक राज्य की इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा, हर एक राज्य की, हर एक जिले की इंफॉर्मेशन आपको यहीं पर मिलेगी, हर एक गवर्नमेंट कॉलेज की। तो चलिए यहाँ पर अपडेट को देख लेते हैं कौन से स्टेट का है। तो यहाँ पर देखो BS nursing, post basic BS nursing और एमएस नर्सिंग, यहाँ तक कि पैरामेडिकल और फार्मेसी, इन सभी के फॉर्म यहाँ पर निकल चुके हैं 2022 और 23 के लिए। अब देखो राजस्थान के फॉर्म, मध्य प्रदेश के फॉर्म, ठीक है, और दिल्ली के फॉर्म, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, यूपी के फॉर्म, सर इसका अपडेट हमको बताइए, तो इसकी भी जानकारी आपको यहाँ पर अवश्य मिलेगी। तो ये आज के जो फॉर्म निकले हैं ये कौन से स्टेट के हैं? ये है आपके हिमाचल प्रदेश के। जी हाँ बिल्कुल, हिमाचल प्रदेश के देखो यहाँ पर फॉर्म निकल चुके हैं, पूरा का पूरा अपडेट यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है हिमाचल प्रदेश में। अब देखो राजस्थान के फॉर्म की भी बात हम करेंगे, मध्य प्रदेश के फॉर्म की भी बात हम करेंगे, यूपी के फॉर्म की बात हम करेंगे, दिल्ली के फॉर्म की बात हम करेंगे, झारखंड, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, आपके कमेंटों को भी यहाँ पर देखा जाएगा मुकेश सर के द्वारा, ठीक है। तो मैं तो देखो आपके साथ हूँ, आपका हर एक डाउट मैं क्लियर करूंगा ताकि आपको भविष्य में कोई भी दिक्कत ना हो। चलिए यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करके देख लेते हैं और इसका इंपॉर्टेंट डेट क्या रहने वाला है, चलो टाइम टेबल इसका देख लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे हिमाचल प्रदेश में यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, यहाँ तक कि फॉर्म भी स्टार्ट हो चुके हैं। 2 अगस्त 2022 से आप भर सकते हो। यहाँ पर लास्ट जो डेट रहने वाली 15 अगस्त रहने वाली है, तो 15 अगस्त से पहले पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा। फॉर्म अप्लाई आप घर बैठे भी आपके मोबाइल से भी कर सकते हो, अभी हम आपको बताएंगे, ठीक है। और यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन आप देख सकते हो। अब आप बोलेंगे सर एंट्रेंस एग्जाम कब है, तो आपका जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है वो 28 अगस्त 2022 को कंडक्ट होने वाला है। अब आप बोलेंगे सर तैयारी कैसे करें, कौन सी किताब बेस्ट रहेगी। देखो चाहे राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, यूपी हो, आपको सारी किताबें और तैयारी MKS ACADEMY APP पर मिल जाएगी। तभी तो हम आपसे बार-बार बोलते हैं डाउनलोड करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाएगा और पुराने पेपर भी वहाँ पर आपको मिल जाएंगे और आपके कॉलेजों की लिस्ट भी आपको मिल जाएगी वहाँ पर, और सिलेबस भी वहीं पर आपको मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पर हम अपलोड करेंगे आपके लिए ताकि आपको सुविधा रहे। तो उसका लिंक नीचे दे रखा है, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तैयारी भी वहीं से आप कर सकते हो। MKS ACADEMY APP आपकी सुविधा के लिए हमने बनाया है ताकि हमारे विद्यार्थियों को कहीं पर भटकना ना पड़े, क्योंकि वो OLD PAPER के लिए बहुत सारी वेबसाइटों पर चले जाते हैं। वो सिलेबस वो होता है ना आपका जो कवर करने का, तो उसमें भी आप नहीं कर पाते। सो वहाँ पर कॉलेजों की लिस्ट भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। चलो मैं एक बार आपको उससे जागरूक करवा देता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, नर्सिंग की फ्री सुविधाएं वहाँ पर आपको मिलेगी, ठीक है। कॉलेजों की लिस्ट वहाँ देख लेना, सिलेबस वहाँ देख लेना, OLD PAPER, कॉलेजों की फीस वगैरह, फ्री में MCQs भी मिल जाएंगे वहाँ पर। तो ये सुविधाएं आपके लिए रखी गई है ताकि जो गरीब परिवार के बच्चे हैं, विद्यार्थी है, जिनके माता-पिता बहुत ही गरीब है, ठीक है, जिनके फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ही कमज़ोर है, तो वो भी यहाँ पर पढ़ाई कर सके और पुराने पेपर वगैरह देख सके। और यहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह सब आपको मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो ये सब आपके लिए मैंने कर रखा है, लिंक नीचे दे रखा है, डाउनलोड कर लेना MKS ACADEMY APP को। चलिए आज के जहाँ पर फॉर्म निकले हैं उनको देख लेते हैं, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, Atal medical research university Himachal Pradesh. तो देखो यहाँ पर ये जो फॉर्म है मैं आपको बता दूं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि B S nursing, pharmacy, paramedical, Ayurveda. तो ये देखो आयुर्वेदिक से अगर आप करना चाहते हो ना तो ये आपको अप्लाई करना है। अब आप बोलेंगे सर हमको तो आयुर्वेदिक से नहीं करना है, हमको तो एलोपैथी से करना है जो नॉर्मली होता है। तो चाहे तो आप आयुर्वेदिक में भी अप्लाई कर सकते हो। अब एलोपैथी की बात करें तो उसके लिए अलग से आपको फॉर्म भरना होगा और उसके जो फॉर्म है वो अलग से निकाले जाएंगे। अब आप बोलेंगे सर कब तक आएंगे, तो देखो कम से कम आपको 8 से 10 दिन का वेट करना होगा और सारी अपडेट आपको हमारे इसी चैनल पर मिलेगी। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा तो हर एक अपडेट। तो यहाँ पर अगर आप आयुर्वेदिक में इंटरेस्ट रखते हो तो अप्लाई कर देना। चलो अप्लाई का प्रोसेस मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं, हिमाचल प्रदेश की जो ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और देखो यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है, बहुत ही अच्छी लोकेशन पे इन्होंने बना रखी है। तो सीधा आपको यहाँ पर एक नर्सिंग कॉलेज का ऑप्शन दिख रहा होगा, medical college, dental college, nursing college, ठीक है। तो नर्सिंग कॉलेज पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करोगे तो नया इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो सारे एफिलिएट कॉलेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और वैसे MKS ACADEMY APP पे तो आपको मिलेगी सही। अब देखो यहाँ पर आपको अप्लाई करना है, तो इसको थोड़ा सा हमको व्यू इसका बड़ा करना होगा, यहाँ पर व्यू मोर पे क्लिक करना होगा।
अगर व्यू मोर पे क्लिक नहीं करते हो तो यहाँ पर थ्री लाइनिंग पर आपको क्लिक करना है। जैसा आप क्लिक करोगे तो ये इंटरपेज ऐसा ओपन हो जाएगा। तो हमको कौन सी फैकल्टी में जाना है? नर्सिंग वाली फैकल्टी। तो सीधा आपको यहाँ पर प्रोग्राम और प्रोस्पेक्टस भी यहाँ पर अवेलेबल है। ये रहा आपका नर्सिंग कोर्स, ठीक है। तो यहाँ पर बी एस नर्सिंग हो गया, पोस्ट बेसिक हो गया, एम एस नर्सिंग, तीनों कोर्स यहाँ पर अवेलेबल है। तो प्रोस्पेक्टस यहाँ से हम डाउनलोड भी कर सकते हैं। और रही बात अप्लाई की, तो यहाँ से हमको अप्लाई भी करना होगा। ये रहा अप्लाई का ऑप्शन। तो यहाँ पर नर्सिंग कोर्स अवेलेबल है, तो इसी पर हमको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो जैसे हम क्लिक करते हैं तो ये इंटरपेज ओपन हो जाता है और यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। ये पूरा का पूरा फॉर्म आपको भरना होगा। तो ऑफिशियली भी मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया है। तो इस तरीके से आपको फॉर्म यहाँ पर अप्लाई करना होता है। अब यहाँ पर राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में तो देखो लास्ट अगस्त तक आपको वेट करना होगा, ठीक है। मध्य प्रदेश की बात करें तो अगले महीने तक आपको वेट करना होगा। बट देखो तैयारी अभी से ही स्टार्ट हमने करवा दी है MKS ACADEMY APP पर। पुराने पेपर एमसीक्यूज आप MKS ACADEMY APP पर देख सकते हो। बिल्कुल फ्री कर रखा है हमने एमसीक्यूज के मामले में, पुराने पेपर के मामले में और सिलेबस के मामले में। और मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि जिन बच्चों के माता-पिता गरीब है, जिनके आर्थिक स्थिति कमज़ोर है, तो आप पढ़ाई को मत छोड़ना। मैं आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। बस आप मेरे को एक बार व्हाट्सअप कर देना कि हमारी जो स्थिति है वो थोड़ी ख़राब है, तो जो सहायता मेरे से हो सकेगी मैं आपकी हेल्प करूँगा। बट आपकी पढ़ाई नहीं छूटनी चाहिए पैसों की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पर चलो आपके कमेंट यहाँ पर देख लेते हैं। सो यहाँ पर कल जो आपने कमेंट किए थे वो सारे कमेंट मैंने यहाँ पर ओपन कर लिए। तो वंदना यादव का कमेंट है, thank you so much sir. और वंदना का कल भी कमेंट देखा था, तो बहुत बहुत धन्यवाद वंदना जी आपको। रेगुलर आप ऐसे कमेंट करोगे तो आपको पक्का हम जान जाएंगे, ठीक है। शिवानी यादव तो रेगुलर है सही, बहुत बहुत धन्यवाद। काजल सिंह रेगुलर है सही, ठीक है, thank you so much. Ruby Patel हो गई, ये हमारे रेगुलर विद्यार्थी है, इनको बहुत जितना सारा हम बधाई दें उतना ही कम है, ठीक है। Ruby Patel thank you so much. Sneha बहुत बहुत धन्यवाद। कपिल प्रजापत आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और अनुपा का कमेंट है, सर अगर दिल्ली कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करते हैं तो क्या उनका एग्जाम सेंटर हरियाणा में ही पड़ेगा? बिल्कुल हरियाणा में पड़ेगा। देखो पूरा काम हरियाणा में होगा आपका, एग्जाम सेंटर भी वहीं होगा, ठीक है अनुपा, वहीं पर होगा आपका। तनु कुमारी, इस एग्जाम के थ्रू कौन-कौन से कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा? देखो रोहतक हरियाणा की यूनिवर्सिटी के अंडर में जितने भी कॉलेज आते उन सभी में आपको प्रवेश मिलेगा तनु कुमारी जी, ठीक है। रोहतक हरियाणा जो यूनिवर्सिटीज़ है ना उसके अंडर में काफ़ी सारे कॉलेज आते हैं गवर्नमेंट।
तो उन्हीं में आपको प्रवेश मिलेगा और इसकी लिस्ट हम आपको MKS ACADEMY APP पर उपलब्ध करवा देंगे फ्री में। वहाँ पर जाके देख लेना कि कौन-कौन से कॉलेजेस के अंडर में आते हैं। Archie Maurya, thank you sir, मैं यूपी से हूँ। एनी स्टेट के फॉर्म में ये बता दीजिए कि फीस का हिसाब से कौन सा कॉलेज सही होगा। देखो फीस को मत देखो आप, कॉलेज को देखो, क्वालिटी होनी चाहिए कॉलेज में, नंबर वन होनी चाहिए। तो ये तो गवर्नमेंट ही होता है ना, जैसे आपका बी एच यू हो गया, एल एच एम सी हो गया, ठीक है, जिपमर हो गया, आपका स्टेट का कोई भी सी जी का हो गया, चाहे यूपी का गवर्नमेंट हो गया, राजस्थान का गवर्नमेंट हो गया, एमपी का गवर्नमेंट, गवर्नमेंट गवर्नमेंट सारे अच्छे कहना यूँ है, ठीक है। Siwan Yadav, you are best teacher sir, आप हम जैसे गरीब की प्रॉब्लम सोल्व करते हो। देखो प्रॉब्लम सोल्व करने का अलग ही मज़ा होता है, ठीक है, हमको भी थोड़ा सुकून मिलता है कि चलो हमारी वजह से किसी की प्रॉब्लम तो सोल्व हो रही ना, हम किसी के काम तो आ रहे, ठीक है। तो कल को हमारे भी कोई अगर प्रॉब्लम आती है तो आप अवश्य काम आओगे, ये तो मेरे को पक्का यकीन है। कल को अगर कोई भी प्रॉब्लम देखो किसी के साथ भी आ सकती है, अगर हमारे साथ भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मेरे को पक्का यकीन है कि मेरे विद्यार्थी मेरे को फुल सपोर्ट करेंगे। पिंकी कुशवाहा, ये तो बताओ सर कि किस स्टेट का है। अब देखो ये ऐसे विद्यार्थी जो पूरा वीडियो नहीं देखते, मैंने वीडियो में बताया कि कौन से स्टेट का है, ये कमेंट से पता लग जाता है कि कौन-कौन मेरा वीडियो पूरा देख रहा है। इतनी मेहनत मैं करता हूँ पिंकी, ठीक है, फिर भी पिंकी कुशवाहा, फिर भी आपने वीडियो पूरा नहीं देखा। प्लीज़ अगेन वीडियो को ओपन करो कल वाले को और देखो, सब पता लग जाएगा उसमें कि कहाँ का है, ध्यान से देखना। Thank you so much sir जी, बहुत बहुत धन्यवाद। करिश्मा सर, राजस्थान में एएनएम के फॉर्म अगले महीने आ रहे, ठीक है। नेहा रानी सर, कल मेरा भी अटल बिहारी का एग्ज़ाम था, काफ़ी अच्छा रहा। बिल्कुल सभी का बहुत अच्छा रेस्पॉन्स आया कि जो सर आपने पढ़ाया ना वही क्वेश्चन हमको देखने को मिले, हमारा तो 80% तक मिल गया आपके क्वेश्चन, तो बहुत अच्छी बात होती है क्योंकि हमारा तो 5 साल का अभ्यास है, मिलना ही सही है, ठीक है, मिलेगा ही सही हो तो। तो इन्होंने MKS ACADEMY से तैयारी की थी बहुत सारे स्टूडेंटों ने, तो क्वेश्चन वही आए जो पढ़ के गए थे। अगर आप भी करना चाहते हो तो डाउनलोड कर लेना और वहाँ पर एम सी क्यूज आपको मिल जाएंगे। रीना को बहुत बहुत धन्यवाद, रीना साहब को बहुत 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 ज़्यादा धन्यवाद, ठीक है। अप्लाई का लिंक देखो मैंने आपको टेलीग्राम पर भी दे दिया है और MKS ACADEMY APP पर भी मैंने अवेलेबल करवा दिया है, जाके देख लेना। रूबी पटेल सर मैं यूपी से हूँ, ये फॉर्म फिल कर सकती हूँ? बिल्कुल कर सकते हो। दीपक सर, रांची झारखंड में कब आएंगे गवर्नमेंट के फॉर्म? बस आने वाले हैं दीपक जी, यूँ समझो कि आने वाले कम से कम 10-15 दिन का और वेट करना है आपको। और चैनल तो सब्सक्राइब कर रखा है ना, तो don't worry, हर एक जानकारी मिलेगी यहाँ पर। सिक्का कुमारी सर, एस टी का तो लिखा ही नहीं है, लिखा हुआ है, अप्लाई कर दोगे आप आराम से, लिखा हुआ है, उसको देखना, ऐसा थोड़ी है कि नहीं अप्लाई कर सकते, कर सकते हो अप्लाई, ठीक है, आराम से कर सकते हो।
विनीता गुप्ता, कहाँ का है सर? विनीता प्लीज़ वीडियो पूरा देखो। राहुल, सर फॉर्म का नाम क्या है? वीडियो पूरा देखो प्लीज़। यहाँ पर पटवाल का कमेंट है, सर एग्ज़ाम कहाँ पर लगेगा? ये एग्ज़ाम आपके रोहतक में लगेगा, ठीक है। Sir S G P G I Lucknow में बी एस नर्सिंग की काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी? देखो रिजल्ट आ चुका है एस जी पी जी आई का और इसकी जो काउंसलिंग है पंद्रह बीस दिन का टाइम लगेगा। और चैनल तो आपने सब्सक्राइब कर ही रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर ही रखा है, तो बिल्कुल भी चिंता आपको नहीं करनी है। और MKS academy app download कर रखा होगा तो वहाँ पर आपको अपडेट मिल जाएगी। जिक्रा अख्तर, सर नीट का एग्ज़ाम दिया है मैंने, बट एम्स का बीएससी का फॉर्म भी भरा है तो कैसे होगा? देखो एम्स का तो अलग ही सिनेरियो है, वहाँ पर एम्स का एंट्रेंस एग्जाम जो हुआ था उसके बेस पर होगा वहाँ पर, ठीक है। निधि गुप्ता को बहुत बहुत सारा धन्यवाद। सपना राठौर, सर हम फॉर्म भरे इस एग्ज़ाम के लिए तो एग्ज़ाम का सेंटर, देखो एग्ज़ाम का सेंटर हरियाणा में रहेगा, ठीक है, हरियाणा से बाहर नहीं रहेगा। तो मैं तो यही कहता हूँ, मैं तो आपको पूरा सपोर्ट करूँगा, बस आप कमेंट के द्वारा आपकी प्रॉब्लम मेरे को बताते रहो, मैं आपकी हर एक प्रॉब्लम को सोल्व करूँगा। अगर किसी के पास पैसे की प्रॉब्लम है तो उसको भी सोल्व करूँगा मैं, ठीक है। जो भी हमारी तरफ से जो भी होगा मैं आपको देने के लिए तैयार हूँ, बट पढ़ाई को जारी रखना। सर किसी भी स्टेट के फॉर्म भर सकते हैं, बिल्कुल भर सकते हो, ठीक है। रूपाली चौधरी सितंबर में आएंगे पी एन एस टी के, बिल्कुल बहुत लेट आएंगे बट ठीक है। किस यूनिवर्सिटी का, प्लीज़ वीडियो पूरा देखो आप, ये जो बोल रहे हैं ना कौन सी यूनिवर्सिटी का है, प्लीज़ वीडियो पूरा देखो, हाथ जोड़ के निवेदन है। सर एग्ज़ाम का फॉर्म आया है, उसके एग्ज़ाम कहाँ पर होगी? वो आपके हरियाणा में होगी। तो झारखंड, मध्य प्रदेश और राजस्थान वालों से यही कहना है, आप MKS academy app download करके रख लो, जैसे फॉर्म का नोटिफिकेशन आएगा वहाँ पर भी मिल जाएगा, है ना। कोई भी अपडेट आएगी वहीं पर आपको मिल जाएगी, लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में।